आप वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स देखिए, आप यूनाइटेड नेशन के स्टैटिस्टिक्स देखिए, तो पता चलता है कि हम बीफ एक्सपोर्ट कर रहे हैं। अब ये कैसे हो सकता है कि भारत में बीफ बैन है और फिर भी बीफ एक्सपोर्ट हो रहा है? लेकिन चलिए ऑफिशियल वर्जन मान लेते हैं कि बीफ एक्सपोर्ट नहीं हो रहा है। हालाँकि by many accounts 20% of the world demand for beef is met by India, कभी-कभी उससे भी ज्यादा। हमारे यहाँ से जो बीफ एक्सपोर्ट होता है वो बोनलेस है बाय लॉ। अब बोनलेस एक्सपोर्ट होने से किसी को पता नहीं चलता है कि ये बफेलो मीट है या काउ मीट है। लेकिन बीफ एक्सपोर्ट में हमारा नंबर फोर पोजीशन है। नंबर फोर पोजीशन किसके पीछे? Brazil, USA, Australia and India. ये है big four. Brazil is the leading exporter, लेकिन इंडिया का भी नंबर बहुत आगे है। पाकिस्तान का होना चाहिए था, नहीं है। पाकिस्तान का कहीं भी रेस में नंबर है ही नहीं। India is number four, sometimes number two, sometimes number one in beef exports. अब आप कहोगे नहीं क्रिश, ये गलत कह रहे हो, we are only exporting carabeef. अब कैराबीफ एक्सपोर्ट और बीफ एक्सपोर्ट को कंफ्यूज नहीं किया जाता है। Internationally buffalo meat is called carabeef. Carabeef export और बीफ एक्सपोर्ट में कंफ्यूजन नहीं किया जाता है, so I don't think so. लेकिन फिर भी एक बार मान के चलते हैं कि India is an exporter of carabeef, whereas गाय जो हमारी माता है, तो गाय माता का बरियल होता है या क्रिमेशन होता होगा। अब गाय का अगर स्लॉटर नहीं होता है, यानी कि कसाई खाने में गाय को काट कर उसका चमड़ी अलग करके, उसके फ्लैश अलग करके, उसका बोन्स अलग करके, उसको अगर इस तरह से ये नहीं कर रहे हैं, तो या तो हम मुर्दे गाय को स्लॉटर कर रहे हैं, मुझे नहीं लग रहा है, या फिर हम मुर्दे गाय को बरियल दे रहे हैं, हम उसे दफना रहे हैं। अब अगर मुर्दे गाय को दफना रहे हैं तो गाय का बुढ़ापे में क्या होता है? गाय मतलब गाय और मादी और नर दोनों, मेल एंड फीमेल काउ, ठीक है, का क्या होता है और काफ का क्या होता है?
क्या कोई उसे खिला रहा है? क्या पीएम केयर्स में से Modiji कोई बहुत बड़ा, बड़ी गौशाला चला रहे हैं? या एक बहुत बड़ी गौशाला है उत्तर प्रदेश में या अयोध्या में जिसका हमें खबर ही नहीं है, जो कई हजार एकर्स की गौशाला है और वहां पर गाय ही गाय हैं जिनका दूध नहीं निकल रहा है, जो दूध नहीं दे रहे हैं, जो कोई प्रोडक्टिव काम नहीं कर रहे हैं इकोनॉमिकली, उनको खिलाया जा रहा है ऑन अ नेशनल स्केल? मुझे तो नहीं लगता। कोई नेशनल लेवल पे शमशान घाट है जहां पर गाय माता को पूरी इज्जत के साथ, ब्राह्मण के मंत्रों के साथ आ, ये कर दिया जाता है, क्रिमेशन किया जाता है। कोई क्रिमेटोरियम है जिसका मुझे खबर नहीं है या हमें किसी को खबर नहीं है, या हो सकता है उसको बरियल किया जाता होगा तो कोई काउ बरियल ग्राउंड होगा और उस काउ बरियल ग्राउंड में हम लोग शायद हेडस्टोन्स भी रखते होंगे कि here lies my mother, my beloved cow Dhanno, my beloved cow Dhanno, who used to give milk to me and my entire family and who used to sustain me and my entire family. ऐसे करके कोई काउ बरियल ग्राउंड में हेडस्टोन लगाते हैं शायद, और हर साल जाके उसके ऊपर चादर उड़ा के आते होंगे या पूजा करते होंगे, पता नहीं। पूजा पाठ भी करना चाहिए, गाय हमारी माता है तो ये सब होना चाहिए। मुझे तो ऐसे लग रहा है कि ये सब नहीं है, इसलिए कहीं ना कहीं हमारे देश में काउ स्लॉटर तो होता ही होगा, क्योंकि फार्मर्स के पास काउज हैं, बुल्स भी हैं। काउ बच्चा देती है तो छोटे से काफ भी हो जाते हैं। अब काफ को कैसे संभालोगे? काफ को फीड करना पड़ेगा आप अगर जिंदा रखते हो तो। अगर छोड़ दोगे तो लावारिस हो जाएंगे, लावारिस होके इधर उधर भटक के फिर मर जाएंगे। अच्छा, मर जाते हैं तो क्या करते हो? उनको बरियल ग्राउंड में भेजते हो या उनको क्रिमेशन में भेजते हो या फिर उनको स्लॉटर हाउस में भेजते हो? क्या करते हो? तो मुझे लग रहा है कि ऐसे कोई फैसिलिटीज नहीं है, इसलिए इनका स्लॉटर हो रहा है। अब मोदी गवर्नमेंट 2014 से है, तब से हमें एहसास हुआ है कि गाय हमारी माता है। अब Modiji को सब कुछ मुमकिन है। Modiji चाहें तो आराम से एक दिन आठ बजे को आ सकते हैं और कह सकते हैं, भाइयों और बहनों, हमने निर्णय ले लिया है कि अगले पाँच साल में हम हर गाय को अयोध्या लेकर जाएँगे और अयोध्या में एक विशाल महागौशाला बनाया जा रहा है और उस विशाल महागौशाला में हम सभी गायों को सुख, शांति और समृद्धि के साथ अच्छी तरह से रखेंगे और बाबा रामदेव के चिकित्सालय से स्पेशल डॉक्टर्स को बुलाएँगे, वेटरनरी डॉक्टर्स, जो उनकी हेल्थ रिक्वायरमेंट्स पूरा करेंगे। उनको हर हफ्ते हेल्थ चेकअप होगा और उन्हें विटामिन्स खिलाया जाएगा, पौष्टिक आहार खिलाया जाएगा। ये सब कह सकते हैं। Modiji ने अगर कह दिया तो I am sure donations भी आ जाएँगे, जैसे पीएम केयर से डोनेशन आए थे, या फिर वो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज का एक आध महीने का सैलरी ले सकते हैं पीएम काउ केयर्स के तरफ। अब अगर Modiji ने कह दिया तो I am sure ये सब हो सकता है। कहते क्यों नहीं है? कहते क्यों नहीं है दोस्तों? क्योंकि हिपोक्रेसी। Modiji नहीं चाहते हैं कि काउ स्लॉटर बंद हो जाए, कि गाय का चमड़ा निकाला जाए, कि गाय का मांस बिकना बंद हो जाए, क्योंकि फार्मर्स के लिए तो बहुत बड़ा इकोनॉमिक क्राइसिस हो जाएगा। चलो छोड़ो, जो भी कारण हो, किस कारण से मोदी नहीं कहते हैं वो मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन ये मैं जरूर जानता हूँ कि Modiji ऐसे नहीं कह रहे हैं, कभी भी ऐसे नहीं कह रहे हैं। और मैं नहीं समझता हूँ कि Modiji आठ बजे टीवी पे आके बारह बजे के लिए अनाउंसमेंट कर देंगे। उन्होंने डिमोनेटाइजेशन कर दिया, पाँच सौ और हजार रुपए के नोट बंद करवा दिए। उन्होंने आपको और मुझे लॉकडाउन में भेज दिया, चाहे फिर माइग्रेंट लेबरर्स चलते चलते मर जाएँ। लॉकडाउन मतलब लॉकडाउन, फिर कुछ नहीं चलेगा, भूखे मर जाओ अपने झोपड़े में, लेकिन लॉकडाउन नहीं खुलेगा। अच्छी पॉलिसी है, Modiji अगर हैं तो मुमकिन है ये सब। मोदी योगी राज में ये सब किया जा सकता है। ये कसाई खाने बंद करवा सकते हैं। कसाई खाने में है कौन? मुसलमान ही तो है ना। वैसे तो हिंदू लोग कहाँ ये सब मीट वगैरह खाते हैं, वो तो सात्विक आहार खाते हैं। हम लोग तो सारे सात्विक आहार पे जीने वाले लोग हैं। यही लोग हैं मुसलमान जो मच, मीट, मच्छी, मांस, dirty stuff, nonveg, blood, bones, ये सब वही तो पसंद करते हैं। हम कहाँ पसंद करते हैं?
हमारे लिए ये सब ज़रूरी नहीं है। हम तो भैया रोटी खाएँगे biryani, veg biryani, not non veg biryani biryani खाएँगे ऐसे सब वेज फ़ूड खा के रह लेंगे। तो फिर Modiji, आपने आ, ये तो बीफ बैन वैसे तो नहीं इंट्रोड्यूस किया है। आठ बजे आके आपने कभी ऐसे नहीं कहा है कि गायों को हम रखेंगे। तो गाय कौन रख रहा है? गाय कहाँ जा रहे हैं? बरियल ग्राउंड में नहीं जा रहे, उनका क्रिमेशन नहीं हो रहा है। वो अगर स्लॉटर हाउस में भी नहीं जा रहे हैं तो जाते कहाँ हैं? कुछ बीजेपी रूल्ड स्टेट्स हैं, जैसे कि गोवा है और अरुणाचल प्रदेश है, जहाँ पर काउ स्लॉटर अभी भी अलाउड है। क्यों अलाउड है मुझे नहीं मालूम। वैसे तो नहीं अलाउड होना चाहिए मेरे हिसाब से। लक्षद्वीप में अगर वो लक्षद्वीप को वेज करना चाहते थे या फिर काउ स्लॉटर वगैरह बैन करना चाहते थे तो वो तो अरुणाचल प्रदेश में कर सकते हैं और तमिलनाडु में कर सकते हैं और गोवा में कर सकते थे। गोवा में तो उनका बहुत स्ट्रांग गवर्नमेंट है, क्यों नहीं कर कर रहे हैं? नहीं पता, लेकिन नहीं कर रहे हैं क्योंकि क्योंकि हिपोक्रेसी की कोई सीमा नहीं है।